हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? तो Priyanka's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ gobi aloo ki sabji, बिल्कुल halwai स्टाइल में। तो आइए बनाते हैं। तो देखिए, मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, उसमें ऑयल डाल दिया है, ऑयल गर्म हो गया है। तो ये मैंने चार आलू लिए थे, उन्हें छोटे छोटे पीस करके कट कर लिए हैं। अब उन्हें मैं फ्राई करूँगी। तो देखिए, इस तरीके से इन्हें फ्राई कर लूँगी और हल्की ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। तो देखिए, आलू हमारे फ्राई हो गए हैं, हल्के ब्राउन हो गए हैं ये। अब इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे हम। तो देखिए, इसी ऑयल में मैं गोभी डाल दूँगी, इसे भी इसी, इसी तरीके से फ्राई कर लूँगी। ये मैंने 500 ग्राम गोभी ले ली है। तो देखिए फ्रेंड, गोभी भी फ्राई हो गई है, इसे भी अब मैं बाहर निकाल लूँगी। तो देखिए, थोड़ा सा ऑयल बचा है, उसी मैंने जीरा डाल दिया है, हींग डाल दिया है। अब ये मैंने ले लिया है कटा हुआ लहसुन, ये तीन चार कलियाँ लहसुन की ली थी मैंने। और ये दो प्याज ले ली है, उसे भी छोटा छोटा बारीक काट लिया है, इसे भी इसी में फ्राई कर लूँगी। तो देखिए, हल्का ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे हम। तो गाइस, प्याज फ्राई हो गई है। अब मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। ये मैंने दो टमाटर लिए हैं, उन्हें भी बारीक चॉप कर लिया है। अब इसे डाल दूँगी मैं इसमें। और टमाटर भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक टमाटर गल नहीं जाते तब तक इसे इसी तरीके से चलाते रहेंगे। देखिए, टमाटर गल गए हैं, उसमें मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, ये मैंने धनिया पाउडर डाल दिया एक चम्मच। अब मैं इसमें डाल दूँगी गरम मसाला, एक चम्मच गरम मसाला। ये मैंने कलर वाली लाल मिर्च ले ली है और ये मैंने डाल दिए अमचूर पाउडर। तो गाइस, मैंने एक एक चम्मच सारी चीज़ें इसमें ऐड कर दी हैं। तो देखिए, मसाला हमारा कितना अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब इसमें जो फ्राई करी हुई सब्जियां थी वो इसमें मैं डाल दूँगी। अब इसे मिक्स कर लेंगे। गाइस, मैं halwai स्टाइल में सब्ज़ी बना रही हूँ, एक बार आप भी, आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा। तो देखिए गाइस, इसी तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैंने डाल दिया है नमक।
टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल दीजिए। अच्छी तरह से चला दीजिए। तो देखिए इसे मैं फाइव मिनट के लिए ढककर रखूँगी। तो देखिए गाइस फाइव मिनट हो गई हैं, हमारे आलू गोभी अच्छी तरह से गल गए हैं और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, बिल्कुल halwai स्टाइल में। तो देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है। अब इसमें ऊपर से डाल दूँगी हरा धनिया।
तो देखिए मैं पहले इसमें डाल दूँगी कसूरी मेथी। ये थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसमें थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे। तो देखिए गाइस, अब इसे हम सर्व करेंगे और इसे थोड़े से धनिए से गार्निश कर लेंगे। और सब्ज़ी हमारी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.